बिहार में बीज अनुदान के लिए ऑनलाइन स्टार्ट है। कैसे आपको ऑनलाइन करना है प्रोसेस हम आपको बता देते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, जैसे लिंक पर क्लिक कीजिएगा इस वेबसाइट पे पहुंचिएगा। यहाँ पे आने के बाद Bij anudan online bihar के लिए आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इसके पूरी प्रोसेस देख लीजिएगा, इसका नियम जो शर्तें हैं वो देख लीजिएगा। धान के लिए अगर आप लोग ऑनलाइन करिएगा तो आपको कितने रुपए किलो मिलने वाले हैं। उसके बाद अगर आप खरीदते हैं, ऑनलाइन करते हैं इस बीज के लिए, तो आपका क्या नियम और शर्तें हैं वो देख लीजिएगा। बीज का प्रयोग खेती के अलावा किसी अन्य प्रयोजन में इस्तेमाल नहीं होगा, ये यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन है। मांग की गई बीज का उठाव नहीं करने पर कृषि विभाग की योजनाओं में लाभ लेने हेतु अगले तीन वर्षों के लिए वंचित कर दिया जाएगा। एक किसान को अधिकतम पाँच एकड़ के लिए बीज दिया जाएगा। धान के लिए होम डिलीवरी अढ़ाई रुपये प्रति किलो यानी दो रुपये पचास पैसा प्रति किलोग्राम है। अरहर के लिए होम डिलीवरी तीन रुपया प्रति किलोग्राम है। ये सारे आपको होम डिलीवरी होगा। आपका जो पर्सनल एड्रेस है उस एड्रेस पे आपको ये डिलीवर किया जाएगा। और कितना रुपये कौन सा चीज़ किया जाएगा यहाँ पे देख सकते हैं। अगर ऑनलाइन करने के बाद अरहर यहाँ पे देखिए एक सौ दस रुपये, ठीक है, पच्चीस रुपये प्रति किलोग्राम आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद मूंगफली नब्बे चालीस रुपये प्रति किलोग्राम मिलने वाले हैं सब्सिडी के हिसाब से। तिल जो है अस्सी रुपये किलो मिला है। सब कुछ यहाँ पे लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं दिया हुआ है। संकर है, अरहर है, धान है, शक्कर है। उसके बाद फसल का नाम ऐसे देख रहे हैं। और आपको मिलने वाले दस वर्ष के अधिक के प्रवेदन अनुमान अनुदान यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है। आने के बाद नीचे में यहाँ पे देखिए Apply Online पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा इसका अगला पेज खुलेगा। सबसे नीचे आपको चले जाना है, सबसे नीचे। और नीचे आने के बाद यहाँ पे क्लिक here, चलिए मैं यहाँ पे पेज रिफ्रेश हो रहा है तो ये पिछले साल वाला है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक here, इस पेज पे पहुँच जाइएगा। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको क्रॉप चूज कर लेना है, कौन से फसल के लिए आप ऑनलाइन कर रहे हैं, ठीक है। धान है, पैडी माना धान, और उड़द है, संकर makka, अरहर। तो चलिए अगर आप दाल के लिए करते हैं, चलिए अक्सर लोग दाल ही करते हैं, मूंगफली के लिए मैं करता हूँ। चलिए मूंगफली कितना किलो आपको करना है वो यहाँ पे लिख देते हैं। चलिए हमको बीस किलोग्राम करना है तो यहाँ पे मैं बीस कर देता हूँ। और यहाँ पे होम डिलीवरी पे क्लिक कर दिए और धान के लिए होम डिलीवरी और अरहर के लिए होम डिलीवरी, उसके बाद सबमिट कर दिए। सबमिट जैसे कीजिएगा यहाँ वो ये फिलअप आपको करना होगा। देख रहे हैं ऊपर में डिटेल, जैसे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पीएम किसान में जो रजिस्ट्रेशन किए हैं वो रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए। उसके बाद इनवॉइस नंबर ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा आपका, ऑटोमेटिक सब कुछ हो जाएगा सर्च लेने के बाद। जैसे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा जो पीएम किसान में रजिस्ट्रेशन किए हैं वो, ठीक है। सब कुछ आने के बाद आपको अपना पे आउट कर, जो फसल का नाम देना है, कितना लेना है वो करना है, सबमिट कर देना है, ये आपका ऑनलाइन हो जाएगा। इस तरह से आप ऑनलाइन कर सकते हैं। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.